हेलो एन वेलकम गाईस मैं हूँ संजी कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल गो ओनलाइन तो आज की इस वीडियो में जानेगे कि आप FIMONEY के एप के जरीए आप ओनलाइन ट्रांजेक्शन कैसे कर सकते हो जैसे की बारकोड इसके नहीं UPI-RD Payments, Bank Account Payments और साथी साथ Mobile Number से आप कैसे Payments वगर कर सकते हो Basically इस वीडियो में FIMONEY की Digital Payments Services के बारे में आपके साथ share करने वाला हूँ इस वीडियो को जो है Starts लेकर इंट तक देखेगा ताकि कोई भी Confusions Create ना हो और आप Easily Payment कर सको तो गाइस चलिए इस वीडियो को यहीं से शुरू करते हैं सबसे पहले आपको अपनी FIMONEY की Application जो है Open कर लेना है Open करने के बाद देखिए गाइस कुछी इस तरह का Interface आपको दीखेगा पर यह वाला Option दीख रहा है सिंपली इस पर टैप कर लेना है FIMONEY के Digital Payments की सारे Options यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे जैसे की Scan QR, Band Transfer, Phone Number, UPI, RD सबसे पहले हम टेस्ट करने वाले हैं Scan QR Code को तो देखते हैं यह Option वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है Finally आपने देखा कि इसे तूरंद कुछी सेकेंड में Scan कर लेता है इसके बाद Simply Guys यहाँ पर Amount इंटर कर लेना है Amount इंटर करने के बाद Simply Guys अब देख सकते हो यह का एक Option दिखता है इसके बाद Guys यहाँ पर आपको UPI की Pin इंटर कर लेना है Pin इंटर करने के बाद Right वाले Option पर टैप करना है अब देख सकते हो एक message भी आ चुका है payments related और इसके ठीक नीचे आप देख सकते हो you paid 5 रूपए simply हम इस पर tap करते हो और देखते हैं इसके transactions details यहाँ पर आप देख सकते हो successful transactions हो चुकी है रूप के लिए आप देख सकते हो यहाँ पर paytm का एक notification आया हुआ है जिस पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है payment received of 5 रूपए इस कुछ इस तरह barcode scan करके आप payments कर सकते हो अब हम बात करने वाले है bank transfer payments option की सबसे पहले वाले option पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको IPCC code इंटर करना है उसके पाद account number फिर से account number इंटर कर लेना है confirm करने के लिए उसके बाद नीचे आप देख सकते हो account holder का नाम mention करना है तो जैसे कि आप देख सकते हो अपनी account के details इंटर कर लिया है secure pin याने कि आपका जो same UPI pin है वो यहाँ पर इंटर कर लेना है उसके बाद आप नीचे देख सकते हो right का option मिला हो तो simply हम इस पर tap करते हैं पूरंद बाद आप देख सकते हो payment paid का एक notification आ जाता है इंचे देख सकते हो you paid 5 रूपए तो guys कुछ इस तरह से आप account add करके payments कर सकते हो अब हम बात करने वाले हैं इसके detail mobile number payments की तो guys यहाँ पे वही number इंटर करना है जो already FIBank में registered है mobile number इंटर करने बाद आप देख सकते हो उसके नाम के साथ यहाँ पे आपको 100 करेगा उसकी details तो simply हम इस पर tap करते हैं मैंने already इससे पहले payments कर चुका हूँ 45 रूपए का जैसा कि आप देख सकते हो इस page में transactions की details पूरी 100 करेगी तो guys आप कुछ इस तरह से mobile number इंटर करके payments कर सकते हो अब हम बात करने वाले हैं UPI ID से कैसे आप payments कर सकते हो इसके बाद आपको UPI ID यहाँ पे इंटर कर लेना है इंटर करने के बाद आप नीचे देख सकते हो verify and proceed का एक option मिलता है तो simply हम इस पे टैप करते हैं अगर आप already इस UPI ID पे payments कर चुके है तो इसकी details कुछ इस तरह दीखेगी जैसा कि आप देख सकते हो same इसके लिए भी pay वाले option पे टैप करना है उसके बाद अपना amount यहाँ पे इंटर कर लेना है amount इंटर करने के बाद simply आपको pay वाले option पे टैप कर देना है तो same procedure फिर से आपको दोहराना है उसके तुरंद बाद आप देख सकते हो notification आ चुका है पूरी जानकारी मिल सके साथी साथ गाइस अगर आप चैनल पर नहीं है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए जाए हिंद